देवास सुनकच के सावेर में ग्राम गंजपूरा में सरपंच और पंचायत मंत्री द्वारा कोई भी विकास काम नहीं किया जा रहा है जहां एक और केंदर राज्य सरकार स्वक्ष्टा मिशन पर काम कर रही है वहीं गाउं के सरपंच और मंत्री शासकी योजनाओं को पलीता लगाने में जुटे हुए है पूरे ग्रामिट छेत्र में गंदगी पड़ी हुई है ऐसा लगता है सालों से साफ सफाई की विवस्था पर कोई ध्यान नहीं दिया गया है पूरे ग्रामिट की यह समस्या गंदगी हो रही है मौला में सब बिमार पड़े हो निकलने हम सभी परसा नहीं आती है पूरे रोड के उपर गंदगी फेली हो यह पानी फेलता हुआ जाता की चड़ हो रही है आपको गंदगी जो विकास काम हो भी रहे है वो ठीक से नहीं करवाय जा रहे इनमें आंगनवारी भवन भी है आंगनवारी भवन की निर्मार में कच्ची इट गारे से जोड़ कर भवन को तयार किया जा रहा है जब यह सूचरा मीडिया कर्मियों को लगी तो वे वहां की कवरिच करने जा पहुचे कवरिच करने की दवरान ठेकेदार रवी मालवी वहां से फरार हो गया वहीं सरपंच अप्टी यादव दवरा मीडिया कर्मियों को जान से मारने की धंकीत दी जा रही है बताया जा रहा है कि पंचयाद मंत्री अंबारा मालवी की इसमें मिली भगत है आज आकर देखा इदर से निकले तो जब देखा तो इसमें अधिकारी वगड़ा कोई अवगत करवाया है ग्रामीडों से बात करने पर ग्रामीडों ने सरपंच और पंचयाद मंत्री के खिलाफ अपना आक्रोश जताया अच्छी पक्की दिवार करें वह कच्छी लगाए तो बच्चे बच्ची खेले हुआ अब पानी पड़ा तो दसी मेली जाए पड़ी जाए बच्चा बच्ची का नुक्सान होई नाराज ग्रामीडों का कहना है कि गाउं में ना तो ठीक से साफसफाई हो रही है और ना ही अनकाम जो हो भी रहे हैं वो निर्धारित मापदंडों के अनुरूप नहीं हो रहे हैं फिलाज देखना तो ये है कि सरकार के सपने को खुले आम पलिता लगा रहे इन लोगों पर क्या कारवाई की जाती है सो नकच्छ से न्यूज के लिए कलकी राजडावी की रिपोर्ट